जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एमपी फॉरेस्ट और जेल प्रहरी एग्जाम की प्रिपरेशन को बेहतर करने के लिए हिंदी के टॉप 20 क्वेश्चन, जो कि आप लोगों के एमपी फॉरेस्ट और जेल प्रहरी एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, अर्थ शब्द का आशय नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और आप लोगों से कहा गया है जो अर्थ शब्द होता है इनमें से कौन सा इसका आशय नहीं है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। राइट आंसर जो होगा दोस्तों इसका वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, शब्द जो है यह अर्थ शब्द का आशय नहीं होता है। अर्थ शब्द के पर्यायवाची में धन, निमित्त, प्रयोजन, मायने, मतलब, आशय, अभिप्राय, पेशा, प्रयोजन, यह सभी शामिल हैं। ठीक है, तो आपको अर्थ के अगर पूछा जाए कि पर्यायवाची क्या क्या होते हैं तो आपको पता होना चाहिए। अर्थ का पर्यायवाची होता है मायने, मतलब, आशय, अभिप्राय, पेशा, प्रयोजन, निमित्त, धन, यह सभी इसके पर्यायवाची है। और यहाँ आपसे पूछा गया था कि इनमें से कौन सा एक आशय नहीं है, तो शब्द जो है इसका आशय नहीं है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा जा रहा है, आज्ञा का विलोम शब्द है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया इनमें से कौन सा आज्ञा का विलोम शब्द है, तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, अवज्ञा। अवज्ञा जो है यह आज्ञा का क्या होता है, विलोम शब्द होता है। आपको किसी ने आज्ञा दी, आपने उसे मान ली, तो वो क्या है, आपने उसकी आज्ञा मान ली। और अब किसी ने आपको आज्ञा दी और आपने उसकी आज्ञा नहीं मानी तो उसकी आज्ञा का क्या किया आपने, अवज्ञा की है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आज्ञा अवज्ञा एक दूसरे के क्या होते हैं, विलोम शब्द होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, जहरीला शब्द में प्रत्यय है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया जहरीला शब्द में प्रत्यय क्या होता है, तो आप कहेंगे कि सर जहर और ईला दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, लेकिन यहाँ पर बड़ी की मात्रा लगी है तो ई जो होगा वो बड़ा होगा। तो यहाँ पर देखिए जहरीला, जहर धन ईला मिलकर क्या बनता है, जहरीला बना हुआ है। तो इसका राइट आंसर आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में देखने को मिल रहा है। अब बात की जाए कि प्रत्यय क्या होते हैं, तो वे शब्दांश जो शब्दों के साथ जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं क्या कहलाते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। अब देखिए यहां पर अगर आप लोगों से बोल दिया जाए कि सर इसे समझा दीजिए कैसे एक्सप्लेन किया जाएगा, तो आप कहेंगे रिक्शा। देखिए एक शब्द है रिक्शा जिसमें हमने बाला प्रत्यय लगाया तो ये क्या बन गया, आप कहेंगे सर ये रिक्शा वाला बन गया। क्या बन गया, रिक्शा वाला। तो देखिए पहले रिक्शा क्या था, एक वाहन था। अब इसमें जब बाला प्रत्यय जोड़ा गया तो ये क्या बन गया, रिक्शा वाला। और रिक्शा वाला क्या होता है, एक जीवित व्यक्ति होता है, एक ड्राइवर होता है। तो देखिए शब्दों के अर्थ में अंतर आ गया। तो वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं क्या कहलाते हैं, प्रत्यय। तो जहरीला शब्द में प्रत्यय कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ईला। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, शहडोल जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया है शहडोल जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली कौन सी है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह क्या होगा, करेक्ट आंसर आप लोगों का होने वाला है option number first, option number यहां पर थ्री, बघेली। शहडोल जिले में बोली जाने वाली जो प्रमुख बोली है वह कौन सी है, तो आपका आंसर होगा बघेली है। इसके अतिरिक्त बघेली जो है रीवा जिले में भी बोली जाती है, ठीक है, यह भी आप लोगों को याद रखना है। साथ ही उमरिया जिले में भी बोली जाती है, तो यह आप लोग अच्छे से याद रखेंगे।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, मोहन ने चोर को पीछे से पकड़ लिया। चार ऑप्शन आपको दिए गए, पूछा गया है मोहन ने चोर को पीछे से पकड़ लिया कैसा वाक्य है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, दिशा बोधक वाक्य है। ठीक है, मोहन ने चोर को पीछे से पकड़ लिया, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो आपका आंसर होगा दिशा बोधक वाक्य है। इसमें दिशा का बोध होता है। देखिए कहां से पकड़ा, पीछे की ओर से पकड़ा है, मतलब एक दिशा की बात की जा रही है, पीछे की ओर से पकड़ा है, इसमें दिशा का ज्ञान हो रहा है, दिशा का बोध हो रहा है, तो अर्थात यहां पर कौन सा वाक्य है? दिशा बोधक संरचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है यहाँ पर अंगारे फाकना मुहावरे का आशय क्या है? क्या पूछा गया है? अंगारे फाकना मुहावरे का आशय क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ऐसा काम करना जिसका बुरा फल हो। अंगारे फाकने मुहावरे का आशय होता है ऐसा काम करना जिसका बुरा फल हो। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है राम ने आसानी से शिव धनुष तोड़ दिया, यह कैसा वाक्य है? चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया है राम ने आसानी से शिव धनुष तोड़ दिया, यह कैसा वाक्य है? आज्ञा सूचक है क्या? देखिए यहाँ कोई आज्ञा दी गई है क्या? नहीं दी गई है। इच्छा सूचक है क्या? नहीं। राम की इच्छा थोड़ी ना हो रही है कि राम राम बैठे बैठे इच्छा कर रहे हैं कि हे भगवान यह इंद्र यह धनुष टूट जाए, तो ऐसा नहीं। विधानवाचक वाक्य है या संकेतार्थक? तो देखिए यहाँ पर कोई संकेत भी नहीं दिया जा रहा है, राम ने संकेत नहीं किया या आंखों से या फिर किसी दूसरे व्यक्ति को कि इस धनुष को तोड़ दिया जाए, तो यहाँ पर संकेत भी नहीं हो रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है वह क्या होगा? तो आप कहेंगे कि यह कैसा वाक्य है? विधानवाचक वाक्य है। राम ने आसानी से धनुष को तोड़ दिया, तो यह कैसा वाक्य है? विधानवाचक है। देखिए यहां पर क्रिया हो रही है, तो जिन वाक्यों में क्रिया के करने या होने की सूचना मिले उन्हें विधानवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे राम ने शिव धनुष को तोड़ दिया, तो यहां पर क्रिया हो रही है, तो यह क्या हो गया? विधानवाचक। इसके और भी उदाहरण है, जैसे मैंने दूध पिया, तो यह क्या हो रहा है? यहां पर क्रिया हो रही है। वर्षा हो रही है, तो यहां भी क्रिया हो रही है। राम पढ़ रहा है, यहां भी क्रिया हो रही है, तो ये सभी किसके उदाहरण है? विधानवाचक वाक्य के उदाहरण है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है काली मिर्च पद में समास है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया काली मिर्च पद में कैसा समास है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, कर्मधारय समास है। काली मिर्च पद में कर्मधारय समास है, यह आपको काफी अच्छे से याद रखना है। देखिए काली मिर्च में आप पूछा जाए कि कर्मधारय समास कैसे पहचानते हैं सर, तो यह भी अच्छी बात है। देखिए यह भी आपको पता होना चाहिए, कर्मधारय समास की पहचान होती है कि जब भी इसका आप समास विग्रह करेंगे तो इसके मध्य में आपको के समान और हे जो शब्द देखने को मिलेगा। अब यहां पर क्या बोला है, काली मिर्च, तो आप इसे इस प्रकार भी कर सकते हैं, काली है जो मिर्च। क्या करें हमने, काली है जो मिर्च, तो है जो शब्द देखने को मिल गया, मतलब यहां पर कौन सा समास है, आप कहेंगे कर्मधारय समास है। के समान का कैसे यूज करते हैं, आपसे कहा जाए कमल नयन में कौन सा समास है, तो आप कहेंगे कमल के समान नयन। के समान शब्द दिख गया, मतलब वहां पर कौन सा समास होगा, तो आप कहेंगे कर्मधारय समास होगा। तो कर्मधारय समास की दो पहचान होती है, जब भी आप समास का विग्रह करेंगे तो उसके मध्य में के समान और है जो शब्द देखने को मिलेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, इच्छा शब्द का पर्यायवाची है। चार ऑप्शन आपको पूछा गया, दिए गए और पूछा गया कि इच्छा शब्द के जो पर्यायवाची होते हैं वह क्या होते हैं। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, उक्त सभी जो है यह इच्छा शब्द के पर्यायवाची हैं। देखिए यहाँ पर इच्छा शब्द की पर्यायवाची की बात की गई तो इच्छा शब्द के पर्यायवाची में चाह, कामना, अभिलाषा, लालसा, मनोरथ, अभिप्राय, आकांक्षा, ईहा, ईप्सा यह सभी शामिल होते हैं। अच्छे से सुन लीजिए, ध्यान रखिए, इच्छा शब्द के पर्यायवाची में आकांक्षा, ईहा, ईप्सा और साथ ही साथ चाह, किसी चीज की चाह होना मतलब इच्छा होना, कामना होना मतलब इच्छा होना, अभिलाषा होना इच्छा होना, लालसा होना इच्छा होना, मनोरथ होना, किसी चीज का मनोरथ होना, ठीक है, यह संस्कृत में यूज किया जाता था मनोरथ, तो यह भी क्या है, कामना है, अर्थात इच्छा का एक रूप है। और अभिप्राय, तो यह सभी क्या है दोस्तों, इच्छा शब्द के पर्यायवाची हैं। काफी अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, चोरटी है गोरटी है या चोरटी अहीर की पंक्ति में कौन सा अलंकार है? बताइए जल्दी से, इसका राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तो आप कहेंगे कि सर इसमें एक शब्द की बार बार पुनरावृत्ति हो रही है, अर्थात यहाँ पर कौन सा अलंकार हो सकता है? आप कहेंगे अनुप्रास अलंकार हो रहा है। अनुप्रास अलंकार में व्यंजन वर्णों की आवृत्ति होती है। अब व्यंजन वर्ण देखिए यहाँ पर रा आपको देखने को मिले, रा यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है। तो जिस पंक्ति में व्यंजन वर्णों की आवृत्ति होती है वहां पर कौन सा अलंकार होता है? आपका आंसर होगा अनुप्रास अलंकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, कस्टडियन का हिंदी पारिभाषिक शब्द क्या है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, अभिरक्षक। कस्टडियन का अब हिंदी पारिभाषिक शब्द जो है वह अभिरक्षक या संरक्षक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है, शेष शब्द है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है जो शेष है यह कैसा शब्द है? संकर शब्द है, तत्सम है, तद्भव है या देशज है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर सेकेंड, तत्सम शब्द है। शेष जो है यह तत्सम शब्द है। अब तत्सम क्या होता है? तो तत्सम जो है तत्धन शब्द से मिलकर बना होता है, जिसका अर्थ होता है उसके समान, अर्थात किसके समान? तो तत्धन सम अर्थात के समान, उसके समान का मीन्स होता है संस्कृत के समान। किसके समान? संस्कृत के समान। हिंदी में अनेक शब्द संस्कृत से सीधे आ गए हैं और आज भी उसी रूप में प्रयोग किए जा रहे हैं, वह सभी तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे अग्नि, वायु, पत्र, माता पिता, सूर्य, यह सभी क्या हैं? संस्कृत में भी इसी रूप में यूज किए जाते हैं और हिंदी में भी इसी रूप में आ गए और आज तक उसी रूप में यूज किए जा रहे हैं। तो यह सभी कहलाते हैं तत्सम शब्द।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है, निरोग में संधि है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पूछा गया है निरोग शब्द में कौन सी संधि है, तो यह आप लोगों को बताना है। तो आप कहेंगे निह धन रोग, तो यहाँ पर देखिए कौन सी संधि है, तो आप कहेंगे बिंदु दिख गई, मतलब कि यहाँ पर कौन सी संधि होगी, आप कहेंगे सर विसर्ग संधि होगी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, निरोग शब्द में कौन सी संधि है, विसर्ग संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है मध्य प्रदेश से प्रकाशित साहित्यिक पत्रिका है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया मध्य प्रदेश से प्रकाशित साहित्यिक पत्रिका कौन सी है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह होगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अक्षरा जो है यह मध्य प्रदेश से प्रकाशित साहित्यिक पत्रिका है और इसका प्रकाशन जो है प्रदेश की राजधानी भोपाल से किया जाता है। यह भोपाल से प्रकाशित होने वाली हिंदी की साहित्य द्विमासिक पत्रिका, मतलब दो माह में एक बार प्रकाशित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया आप लोगों से हजारी प्रसाद द्विवेदी जो हैं या उपन्यासकार हैं, समालोचक हैं या ललित निबंधकार हैं या उक्त सभी हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, उक्त सभी हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी एक उपन्यासकार, निबंधकार, समालोचक सभी हैं। ठीक है, इनकी प्रमुख रचनाओं में बाण भट्ट की आत्मकथा और अशोक के फूल शामिल है। हजारी प्रसाद द्विवेदी का मूल नाम अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, या आप याद रखेंगे तो इनका जो मूल नाम है वह बैजनाथ द्विवेदी है। ठीक है, ये कांस्टेबल एग्जाम में भी पूछा गया था जीके में ही कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का जो नाम है वह क्या है, तो आपका आंसर होगा बैजनाथ द्विवेदी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया है ब्रज बोली आती है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया ब्रज बोली जो है इनमें से किस हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आती है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, पश्चिमी हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। ब्रज बोली जो है यह पश्चिमी हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है निम्नलिखित में विलोम शब्द युग्म नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया कौन सा विलोम शब्द युग्म नहीं है, तो प्राचीन, अर्वाचीन, आरतीकर, आरतीहार, नींद, स्वप्न, प्रच्छन्न, प्रकट, इन सभी में आपको बताना है कि कौन सा एक विलोम शब्द युग्म नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर वह है आप लोगों का ऑप्शन नंबर थ्री, नींद और स्वप्न जो है एक दूसरे के विलोम शब्द नहीं है। नींद का विलोम शब्द होता है जागना, और ये जो स्वप्न है ये तो नींद में आते हैं, तो ये एक दूसरे के विलोम कहाँ हुए, तो ये तो एक दूसरे के साथ होते हैं, विलोम तो हो नहीं सकते। विलोम का मतलब क्या होता है, एक दूसरे के बिल्कुल विपरीत अर्थ। तो यहाँ पर एक कौन सा विलोम शब्द युग्म नहीं है, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर आप लोगों से पूछा जा रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आप लोग अपनी एमपी फॉरेस्ट और जेपीडी की प्रिपरेशन को और बेहतर करना चाहते हैं तो आप हाल ही में कंडक्ट कराई गई MP पटवारी एग्जाम की सभी सत्तर शिफ्टों की हिंदी की पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं जो आपको दिखाई दे रही है। ठीक है, इसमें सभी सत्तर शिफ्टों के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक एक शिफ्ट में पच्चीस क्वेश्चन है, तो इस प्रकार सत्तर शिफ्टों में कितने हो गए, तो आप कहेंगे कि सत्रह सौ पचास क्वेश्चन हो रहे हैं। तो हिंदी के इतने ज़्यादा क्वेश्चन आपको पढ़ने को मिलेंगे, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन जो है दोबारा आप लोगों के एग्जाम में जरूर आएंगे। ठीक है, क्वेश्चन आप लोगों के दोबारा आने के भी चांस होते हैं, रिपीट किए जाते हैं। तो यह भी आप लोगों को याद रखना है कि इस पूरी शिफ्ट, पूरी पीडीएफ को जरूर पढ़ें, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी। आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। नहीं तो आप लोग स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर, जो स्क्रीन पर यहाँ पर आप लोगों को नंबर दिखाया जा रहा है, इस नंबर पर व्हाट्सअप कर कर भी इस पीडीएफ को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आप लोगों का आने वाले MP पटवारी और जेल प्रहरी और फॉरेस्ट एग्जाम में सिलेक्शन हो पाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूछा गया कौन सा शुद्ध वाक्य है, तो इसका जो राइट आंसर है वह आप लोगों का ऑप्शन नंबर चार, वकील ने कागजों की जांच की, यह क्या है, एक शुद्ध वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में शुद्ध शब्द है। चार ऑप्शन आपको दिए गए। देखिए बर्तनी शुद्ध से भी काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अभी पटवारी एग्जाम में भी बर्तनी शुद्ध से डेली दो क्वेश्चन पूछे गए थे, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आप इसे जरूर पढ़ के जाएंगे, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ना। तो यहाँ पर देखिए राइट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा आकांक्षा। आकांक्षा शब्द जो यहाँ पर दिया है बिल्कुल शुद्ध शब्द दिया और इसके अतिरिक्त आप अमावस्या भी गलत लिखा हुआ है, अवोन्नति भी गलत लिखा हुआ है और परिस्थिति भी गलत लिखा हुआ है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बिल्कुल शुद्ध या बर्तनी शुद्ध शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में सम उच्चारित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है। चार ऑप्शन आपको दिए गए और पूछा गया कौन सा सम उच्चारित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है, मतलब ऐसे कौन सा एक शब्द युग्म है जो हमेशा एक साथ यूज किया जाता है, उसके अलग अलग अर्थ नहीं होते हैं। तो राइट आंसर कौन सा होगा, करेक्ट आंसर आप लोगों का होने वाला है ऑप्शन नंबर फोर, मित्र बित्र जो है या सम उच्चारित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है। देखिए कभी आपसे कहते हैं तो जैसे आपने कि आपके कोई मित्र मिले तो आप उनसे क्या कहते हैं, क्यों भाई आपके मित्र मित्र कहाँ हैं, तो ये शब्द क्या है, हमेशा एक साथ यूज किए जाते हैं। जैसे और भी दूसरे शब्द मैं आपको बताता हूं, जैसे मुझे जैसे तैसे यह काम समाप्त करना है, मुझे जैसे तैसे यह काम समाप्त करना है, मुझे काफी ज्यादा काम काज है, ठीक है, अभी काफी ज्यादा काम काज बचा हुआ है। तो ये शब्द क्या है, हमेशा एक साथ यूज किए जाते हैं, इनके आप कोई भिन्नार्थक शब्द नहीं होते हैं, अर्थ नहीं होते। तो यहाँ पर वही पूछा गया निम्नलिखित में से सम्मान सम उच्चारित भिन्नार्थक शब्द युग्म नहीं है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। तो ये थे दोस्तों आज के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन जो हिंदी के, जो कि हम आप लोगों के लिए फॉरेस्ट और जेल प्रहरी एग्जाम की प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए लेकर आए थे। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आप लोगों को जो भी पीडीएफ दिखाई गई है आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके, नहीं तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके हमसे आसानी से सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो पाएगी और आने वाले एमपी फॉरेस्ट और जेल प्रहरी एग्जाम में आप लोगों का भी सिलेक्शन आसानी से हो पाएगा। जय हिंद दोस्तों।